मुंदुस्तान के आवाज में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ आपका गोस्त मुहमद मुकीम से आईए देखते हैं आज के मुख्य समाजाद। प्यारे दिश्वाशियों, कांग्रिस पार्टी देश्भार में छात्रों, युवाव और नागरिकों के किलाफ भाजपा सरकार के कुरूर दमन पर अपनी गहरी पीडा और चिंता व्याक्त करती है। भाजपा सरकार के विवाजंकारी अजेंडे और जन विरोदी नीटियों के खिलाफ देश्भार के बिश्ववी द्यालियों और अन्य प्रमुक शिक्षा संस्तानों में स्वभाविक तरीके से विरोद प्रदार्शन हुए है। लुक्तंत्र में लोगों को सरकार के गलत फैसलों और नीटियों के खिलाफ आवाज उठाने और अपनी चिंताओ को व्यक्त करने का पूरा अधिकार है। इसी प्रकार सरकार का भी करतव्य है कि वह नागरिकों की बात सुने और उनकी चिंताओ को दूर करे। दुख की बात ये है कि भाजपा सरकार ने लोगों की आवाज को पूरी तरह से नजर अंदाज किया है। यहीं नहीं उनकी असेमती की आवाज को कुचलने के लिए परबरता से ताखत का इस्तमाल किया है। लोगतंत्र में ये कताई स्वीकार्य नहीं है। कांग्रिस पार्टी सरकार की हरकतों की पुरजोर निंदा करती है। और न्याय की लराई में भरतिय नाग्रिकों और अपने चात्रों के साथ एक जुट होकर खरी है। नाग्रिक्ता संशोडन कानून बिद्भावपूर्न है। नोत्पंदी की तरहें एक बार फिर एक एक व्यक्ती को अपने और अपने पुरवजों की नाग्रिक्ता साबित करने के लिए लाइन में करा होना पड़ेगा। प्रस्तावित राष्ट्र स्टार पर एनर्सी समाज के गरीब और कमजोर वर्गों को सबसे ज्यादा नुकसान पहुचाएगी। लोगों की अच्छंकाए सही और जायस है। कांग्रेस पार्थी भारत के लोगों को भरोसा दिलाती हैं कि वह उनके मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए कड़े हुने और हमारे संदिदान के बुनियादी मूल्यों को बनाये रखने के लिए पूरी तरे से प्रतिबध है। जै हिंद। को हमारे वीडियो का लेटेस अबडेट मिन्स है कि जो की बिलकुल मुख थे। कि जो ल्हाओ पूरी तरे से अधिक बिलकुल मुख थेजू कि जो हमारे प्रतिबद है और हमारे जो कि अधिकारों का ऑफ दु़ पूरी फ्रतिबद है झाल झाल